बच्चों, आप सभी का आज की कक्षा में स्वागत है। आज की कक्षा में हम जो लाइव Telecast जो कहानी है उस पर चर्चा करेंगे। जिस तरह से हम कल की कक्षा में चर्चा किया था कि जिस तरह लाइव Telecast में जो समाचार चैनल वाले जिस तरह से चोरों को अपने चैनल के माध्यम से पकड़ते हैं, उसको हमने कल की कक्षा में देखा था। आज की कक्षा में हम इस कहानी को आगे बढ़ाते हुए देखेंगे। सर, क्या आप लोग सिर्फ चोरियाँ ही करते हैं या फिर डाके वगैरह भी डालते हैं? पीछे खड़े एक संवाददाता ने पूछा। उस बालक, उस चोरों के पीछे खड़े एक संवाददाता ने पूछा कि सर, क्या आप लोग सिर्फ चोरियाँ ही करते हैं या फिर डाके वगैरह भी डालते हैं? इस प्रकार जो संवाददाता थे वह पूछे, सर, पहले आप हमारे दर्शकों को यह बताइए कि चोरी जैसा महान कार्य करने की प्रेरणा आपको कहाँ से मिली? एक महिला संवाददाता ने आगे बढ़ते हुए पूछा। उन्हें एक महिला संवाददाता ने पूछा कि सर, आपको यह चोरी करने जैसा महान कार्य <clears throat> की प्रेरणा आपको कहाँ से मिली? आपको किसने प्रेरणा दी कि चोरी करना चाहिए, कि आप चोरी करो? इसका जवाब आप थोड़ा सा दर्शकों को बताइए। इस प्रकार वह महिला संवाददाता ने चोरों से प्रश्न किया। इतने सारे लोगों को देखकर चोर पहले ही हक्का बक्का हो गए थे। ऊपर से प्रश्नों की बौछार ने तो उनके होश उड़ा दिए। अपनी अपनी गठरियाँ फेंक कर दोनों वहाँ से भाग लिए। वह अपनी अपनी गठरियों को वहाँ से फेंक कर भागने लगते हैं, क्योंकि उनके सामने बहुत सारे लोग थे और उन बहुत सारे लोगों को देखते ही और संवाददाताओं के प्रश्नों के प्रश्नों को सुनते ही वह बहुत ही घबराए हुए थे और अपनी जो गठरियाँ थी उन गठरियों को फेंक कर वहाँ से वो भागने लगते हैं। <clears throat> भाइयों बहनों, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये दोनों चोर यहाँ से भाग जाएँगे। जी नहीं, आपका अंदाज़ा गलत है। हमने इनके स्वागत की पूरी तैयारी कर रखी है। टीवी पर उस महिला संवाददाता की जोश भरी आवाज गूंजी। <clears throat> वह जो महिला संवाददाता थी उसने कहा कि भाइयों और बहनों, आप लोग सोच रहे होंगे कि चोर यहाँ से भाग जाएँगे, कि अब वो यहाँ से भाग रहे हैं, कि वो यहाँ से भागेंगे नहीं हैं। हम उनकी, हम उनको यहाँ पे पकड़ने के लिए और उनके स्वागत के लिए हम यहाँ पे पूरी तैयारी के साथ आए हैं। यह इस प्रकार वह महिला संवाददाता जो थी वह कहने लगती है। इसी के साथ कैमरा भाग कैमरा भाग रहे चोरों पर टिका गया, टिक गया। वे दोनों दीवार के पास पहुंचकर उस पर चढ़ने की कोशिश कर रहे थे कि दोनों के मुँह पर एक एक फौलादी घूंसा पड़ा और इसी के साथ बाहर से उछलकर कई पुलिस वाले भीतर आ गए। इससे पहले कि वे दोनों कुछ समझ पाते, पुलिस वालों ने उन्हें उधर दबोचा। वह दोनों लोग जो चोर थे, वह यहाँ से भाग रहे थे। <clears throat> वो यहाँ से भाग रहे थे और भागने से पहले भागते भागते वह दीवार को चढ़कर, दीवार पर चढ़कर वह यहाँ से कूद रहे थे, दीवार कूद रहे थे। उससे पहले उनको एक फौलादी घूंसा उनके मुँह पर पड़ने से वह वहाँ से गिर पड़ते हैं और जैसे ही गिरते हैं तब उन्हें वह पुलिस वाले दबोच लेते हैं। <clears throat> शोर सुनकर संकल्प ने खिड़की से बाहर झांका। पुलिस वालों को देख वह बाहर निकल आया। संकल्प को देखते ही एक संवाददाता ने उसकी पीठ ठोंकते हुए कहा, शाबाश बेटा, हम सबको ईमेल पर तुम्हारा संदेश मिल गया था। हम लोग फटफटा, फटाफट पूरी तैयारी से यहाँ आ गए। इस समय यहाँ घटित हो रही सारी घटनाओं का लाइव Telecast टीवी पर हमारे दर्शक देख रहे हैं। इस प्रकार वो जो संवाददाता संकल्प की पीठ को थपाते हुए कहते हैं कि तुम्हारा ईमेल पहुँचते ही हम लोग फटाफट तैयारी के साथ यहाँ पर आ गए और आकर जो यहाँ पे जो चोरी की जो घटना हो रही थी, उस घटना को हम लाइव Telecast के माध्यम से सारे दर्शकों को यहाँ से दिखा रहे हैं। इस प्रकार वह जो टीवी चैनल वाले हैं, संकल्प से कहते हैं।